इंडिया अंडर 19 टीम वर्ल्ड कप फाइनल में पहुँच गई है। टीम ने समी फाइनल में एक क्लोज अंकाउंटर में साउथ अफरीका को दो विकेट सहरा दिया। ये टीम इंडिया का लगातार पांचवा और कुल नवा फाइनल है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अब तक कि सभी आठ फाइनल के रिजल्ट। अंडर 19 वर्ल कप के कुल 14 एडिशन हो चुके हैं और 15 एडिशन का फाइनल अभी बाकी है। अब तक कि सभी टूनामेंट्स के अगर बात की जाए तो इंडिया अंडर 19 टीम ने एक तरफा डॉमिनेशन दिखाते हुए पांच फाइनल जीते हैं। इंडिया ने अपना पहला अंडर 19 टाइटल मोहमत कैफ के कैप्टेंसी में येर 2000 में जीता था। फाइनल में श्रिलंका के अगेंस्ट खेलते हुए टीम इंडिया ने छे विकेट से जीत हासिल की थी। इस टूनामेंट के मैन ओज़ शीरीज थे युवरास सिंग। इसके बाद इंडिया ने अपना अगला फाइनल 2006 में पाकिस्तान के खिलाफ खेला था। बगर इस माच में टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था। इस टूनामेंट के मैन ओज़ शीरीज थे चेड़ेशवर पुझारा। उसके बाद 2008 में टीम इंडिया ने विराट कोली की कैप्टेंसी में अपना दूसरा टाइटल साउथ अफरीका के एगेंस्ट जीता। विराट कोली की इस टीम में मनीश पांडे और रविंद्र जड़ेचा जैसे बहतरीन प्लेयर श्रामिल थे। इस टूनामेंट के मैन अफरी सीरीज थे टिम साउधी। 2008 के बाद टीम इंडिया ने अपना अगला फाइनल खेला 2012 में। इसमें टीम इंडिया ने ऑस्टेलिया के अगेंस्ट 6 विकेट से जीत हासिल की थी। इस टूनामेंट के मैन अफरी सीरीज थे ऑस्टेलिया के विलियम बॉसिस्टो। ऑस्टेलिया के इसी अंडर 19 टीम में ट्राइविस हेड भी शामल थे। और हम सभी जानते हैं कि उन्होंने 2023 वर्ल्ड कप में क्या कर दिखाया था। खैर आगे बढ़ते हैं। 2016 में भी इंडियन टीम फाइनल्स तक पहुची थी बगर उन्हें वेस्टेंडीज के अगेंस्ट पांच रिकेट से हार का सामना करना पड़ा था। इस अंडर 19 वर्लकप के नान आफ दे सीरीज थे महधी घसन मिराज। इंडिया के इस अंडर 19 वर्लकप स्कॉर्ड में रिशप पंद, इशान केशन, सरफरास खान और वशिंग्टन सुन्दर जैसे शांदार प्लेयर्स सामल थे। वगर फिर भी पूरे टूनामेंट में तापड तोड परफॉमेंस करने के बाद टीम इंडिया फाइनल में हार गी। इसके बाद 2018 में टीम इंडिया एक बार फिर फाइनल्स में पहुची और इस टूनामेंट में तो टीम इंडिया ने ऐसा डॉमिनेट किया था कि फाइनल से पहली सब ने बता दिया कि इंडिया इस बार फाइनल जीतने वाली है और वही हुआ इंडिया ने उस्टेलिया को आठ विकेट से एक वन साइरिड मार्च में हरा दिया टीम इंडिया की स्कॉर्ड में शुबंगिल, पित्वी शौ, शिवम मावी और कमलेश नागर कोटी जैसे धाकर प्लेयर श्रामिल थे इसकॉर्ड की बोलिंग कोच और कई और क्रिकेट एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग, इंडिया का ये बॉलिंग यूनिट टूनामेंट का सबसे बहतरीन बॉलिंग यूनिट था इस टूनामेंट के मैन और दो सीरीज शुबमन गिल थे, इसके बाद साल 2020 में इंडिया साथवी बार फाइनल में पहुंचा जहां इंडिया को बंगलादेश के हाथो तीन विकेट से हार का सामना करना पड़ा इस टूनामेंट में ये शस्फिक जैसवाल मैन और दो सीरीज बने थे इसके बाद इंडिया ने अपना आठवा और लगाता चौतवा फाइनल खेला जिसमें टीम इंडिया ने इंग्लैंड को चार विकेट से हरा दिया फाइनल के मैन आफ दो मैच थे राज अंगत बावा और मैन आफ दो सीरीज थे बेबी एबेड विलिट्स कहे जाने वाले डेवल ब्रविस इस सीरीज में भी टीम इंडिया ने अपनी आल जाउंड केपेबिल्टी दिखाते हुए पूरे टूर्नमेंट में डॉमिनेट किया था आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके सिरूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले